Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे चाय की। फ्रेंड्स, चाय एक ऐसा ड्रिंक है जो दुनिया में सभी को बहुत पसंद आता है और सबसे ज़्यादा पिए जाने वाला ये ड्रिंक है। तो चाय के सभी लोग ये सोचते हैं कि चाय पीने से हमें नुकसान हो जाता है, लेकिन फ्रेंड्स मैं आपको एक बात बता दूं, चाय में ऐसी दो चीज़ें हम मिक्स करेंगे जिससे नुकसान नहीं, इससे फ़ायदा होने वाला है। जी हाँ, फ़ायदा होगा चाय पीने से, लेकिन चाय आपको ज़्यादा नहीं पीनी होती है। दिन में कम से कम दो या तीन बार आप चाय का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे हमें फ़ायदा होने वाला है। तो देखिए, सबसे पहले हमें क्या करना है, फ्लेम ऑन करके रख देना है पैन और डाल देना है इसमें पानी। तो पानी अपने चाय बनाने के हिसाब से, उसके ज़रूरत के हिसाब से आप इसमें पानी ऐड कर दीजिए। पानी को हमें अच्छी तरह से गर्म करना है। आप ये तो सब जानते ही हैं कि पानी अच्छी तरह से गर्म होना बहुत ज़रूरी है। फ्रेंड्स देखिए, चाय जो है ना, कई इसे जहर के रूप में भी बात करते हैं, मतलब सुनी सुनाई बातें हैं। कहते हैं ज़्यादा चाय पीने से हमें प्रॉब्लम आ सकती हैं, वाकई ही आ सकती हैं, लेकिन ज़्यादा चाय पीने से। लेकिन अगर हम चाय सही तरीके से बनाएंगे कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। आज आप इस बात का ध्यान रखिएगा। तो चाय आप देखते जाइएगा कि मैं चाय किस तरह से बना रही हूँ। फ्रेंड्स, इससे आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है, कई बीमारियाँ इससे दूर होने वाली हैं, जिस तरह से आज मैं आपको ये चाय का तरीका बताने वाली हूँ। तो दो चीज़ें इसमें हम ऐड करेंगे फ्रेंड्स। दो ऐसी कौन सी चीज़ें हम इसमें ऐड करेंगे जिससे ये चाय हमारी बहुत ही हेल्दी बनने वाली है। तो सबसे पहली जो चीज़ है वो है अदरक। फ्रेंड्स, जब भी आप चाय में अदरक डालने वाले हो ना, तो चाय अदरक को अच्छी तरह से धो लीजिए और धोने के बाद उसे आप इसे या तो ग्रेटर से ग्रेट कर लीजिए या इसे क्रशर से क्रश कर लीजिए। तो अदरक से क्या होता है कि इसमें जो प्रॉपर्टीज़ है ना फ्रेंड्स, वो हमारी बीमारियों को काफ़ी हद तक सही कर सकती हैं। एक तो देखिए, इससे कफ वगैरह बिल्कुल नहीं होता, नोजिया की प्रॉब्लम जिसे है, अगर अदरक की चाय वो पी रहा है ना तो उस बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इसमें कई ऐसी चीज़ें हैं जिससे हमारा शरीर बहुत ही बढ़िया रहता है। और दूसरा है दालचीनी यानी कि सिनामोन। तो सिनामन के जो फ्रेंड्स हैं ना, ये हमारी जो अंदर बॉडी में इन्फेक्शंस वगैरह हो जाती हैं ना, उसे बहुत जल्दी से सही करने वाला इसके अंदर प्रॉपर्टी है। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा, ये अदरक और सिनामन यानी कि दालचीनी का प्रयोग आप ज़रूर कीजिएगा। देखिए, अभी तो मैंने इसे टुकड़ों में कन्वर्ट किया है ना, अगर आप पाउडर फॉर्म में ले रहे हैं तो एक कप में आप वन फोर्थ टी स्पून के करीब इसमें दालचीनी का पाउडर ऐड कर सकते हैं। देखिए, एक कप में अगर आप अदरक ले रहे हैं तो ग्रेटर किया हुआ आधा चम्मच लीजिएगा अदरक, और अगर आप दालचीनी का पाउडर ले रहे हैं तो वन फोर्थ के चम्मच के करीब आप इसमें दालचीनी का पाउडर ऐड कीजिए। तो इसे हमें अच्छी तरह से बॉयल करना है। देखिए फ्रेंड्स, हरी इलायची जो है ये तो हमें फ्लेवर्स के लिए चाहिए ही चाहिए, आपको मालूम है इसके बगैर तो चाय बिल्कुल अधूरी है। और ये जो हरी इलायची है ये हमारे डाइजेशन सिस्टम को भी बहुत बेस्ट रखती है, इसे भी आप ज़रूर ऐड कीजिए। एक तो खुशबू बहुत ज़्यादा चाय में आ जाती है। फ्रेंड्स, इस बात का ध्यान दीजिएगा, एक अदरक और दूसरा दालचीनी, इन दोनों को आप चाय में अगर उबाल कर पी रहे हैं ना तो आप कभी भी बीमार नहीं पड़ेंगे, इस बात की गारंटी है फ्रेंड्स। आप एक बार इस बात को ज़रूर बांध लीजिएगा कि चाय जब भी पीनी है ना, अदरक और दालचीनी का पाउडर डालकर ही पीनी है, बाकी आप इसमें कोई भी चीज़ ऐड कर सकते हैं। तो मैंने तो इसमें हरी इलायची भी डाल दी है, बढ़िया फ्लेवर के लिए, डाइजेशन के लिए। अब देखिए इसमें अच्छी तरह से बॉयल आने चाहिए और पानी देखिए कितना ज़बरदस्त ग्रीन ग्रीन हो गया है ना। इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे चाय की पत्ती। तो चाय की पत्ती धीरे धीरे डालेंगे। तो मैंने डेढ़ चम्मच के करीब चाय की पत्ती इसमें डाल दी है। चाय की पत्ती को भी अच्छी तरह से उबालना है फ्रेंड्स। ये नहीं कि फटाफट से चाय की पत्ती डाली, फटाफट से चीनी डाली, दूध डाला और चाय हो गई तैयार। जी नहीं, ऐसे नहीं होगा। चाय की पत्ती को उबाल लीजिए, उसके बाद ही हम इसमें शुगर डालेंगे। देखिए, अगर आप और हेल्दी चाय बनाना चाहते हैं ना तो शुगर की जगह आप इसमें गुड़ का इस्तेमाल कीजिए। अगर आप बिना मीठे के ही चाय पीना चाहते हैं तो फिर तो बहुत ही बढ़िया है। इसलिए आप शुगर की जगह गुड़ का इस्तेमाल कीजिए और अगर बिना शुगर के चाय पीनी है तो और भी ज़बरदस्त बात है। तो देखिए, अब चीनी, पत्ती, इसमें सभी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो गई हैं, घुल मिल गई हैं। अब बारी आती है फ्रेंड्स इसमें डालने की दूध। तो दूध कभी भी आप पहले मत डालिएगा, पानी के साथ बिल्कुल मिक्स मत कीजिए। दूध हमेशा जब चाय की पत्ती, चीनी वगैरह सब कुछ उबाल लिया है ना, तभी आप इसमें दूध डालिएगा और फिर चाय बनाकर पीजिए। चाय हमेशा पकी हुई होनी चाहिए फ्रेंड्स, कच्ची चाय बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। अब दूध डालने के बाद भी इसमें काफ़ी अच्छे बॉयल्स आने चाहिए फ्रेंड्स। तो अच्छी तरह से इसे एक बार मिक्स कर देंगे इस तरह से और इसे उबलने देंगे। कम से कम पाँच से छः मिनट हमें चाय बनाने में समय लगना चाहिए, ज़्यादा भी लग सकता है, लेकिन चाय हमारी पकी हुई होनी बहुत ज़रूरी है। अगर हमारी चाय पकी हुई होगी ना फ्रेंड्स, आपको कभी भी एसिडिटी नहीं होगी, एसिड आपके शरीर में नहीं बनेगा। नहीं तो कई लोग कहते हैं ना चाय पीने से हमें एसिड बन जाता है अंदर या एसिडिटी हो जाती है, वो प्रॉब्लम कभी नहीं आएगी। अगर आप कच्ची चाय पी रहे हो तो आपको ये प्रॉब्लम आ सकती है। और दूसरा, खाना खाने के बाद इमीडिएट आपको चाय नहीं पीनी। अगर इमीडिएट आप चाय पीते हैं तब भी आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम आ सकती है। इसलिए आपको मैं बता दूं, चाय हमारे लिए जहर नहीं है, बहुत ही अच्छी चीज़ है, बहुत ही अच्छी ड्रिंक है। दिन में आप दो से तीन बार चाय पी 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 सकते हैं, उसके बाद आप चाय मत पीजिए। मैक्सिमम आप चार कप के करीब पी सकते हैं अगर आप ज़्यादा शौकीन हैं चाय के, इससे ज़्यादा आप चाय मत पीजिए। देखिए, अगर अच्छी चीज़ हम कोई भी दूध वगैरह भी पी लेते हैं, अगर हम ओवर इसकी ड्रिंक करेंगे या कोई भी चीज़ खाते हैं, अगर उसे हम ज़्यादा खाएँगे तो हमें फ़ायदा देने की बजाय वो नुकसान भी दे सकता है। इसलिए आप चाय को दो या तीन बार पीजिए। तो चाय हमारी बहुत अच्छी तरह से पक चुकी है। मैंने अच्छी तरह से इसे फेंट भी दिया है, जैसे मार्केट में हमें पीने को मिलती है ना, तो खुशबू बहुत ज़बरदस्त आ रही है। तो फटाफट से हम इसे करते हैं सर्व और इसे करते हैं इंजॉय। तो कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी? अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और इस तरह से चाय ज़रूर बनाया कीजिए और आपको ये बहुत फ़ायदा देने वाली है। तो मैं तो फटाफट से इंजॉय करने वाली हूँ। तो आप भी इस तरह से चाय बनाकर पीजिएगा, कभी भी आपको नुकसान नहीं देगी, आपको फ़ायदा ही होगा। फिर मिलती हूँ दोस्तों।